hello friends, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ bade ke paye ki recipe जो बहुत ज़्यादा मज़े के बने हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी बने हैं। इससे पहले भी मैंने काफ़ी वीडियो आपके साथ शेयर करी है bade ke paye की, लेकिन ये सबसे अलग रेसिपी है, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। इस तरह बनाएंगे तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Faiz Ansari Nisha rasoi। आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दिल से स्वागत करती हूँ अपनी सभी यूट्यूब फैमिली का। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और ये बेल आइकन का बटन ज़रूर यहाँ से प्रेस कर लेना, आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो चलते हैं, देख लेते हैं कैसे बनते हैं। सबसे पहले हमें अपने पायों को धो के वॉश कर लेना, सीधा डाल देंगे कुकर के अंदर। क्योंकि मैंने काफ़ी देर से मैंने बहुत मेहनत करी है इसके अंदर, क्योंकि काफ़ी मुझे सफाई करनी पड़ती है। पाए मुझे ही क्या सभी को करनी पड़ती है, सबसे ज़्यादा मेहनत होती है पाए धोने में। बन तो ये फटाफट जाते हैं, लेकिन धोने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। अब यहाँ डाल देंगे कुछ हमारे खड़े मसाले। मैंने यहाँ पर शाही ज़ीरा ले लिया है, चार पाँच लौंगे ले लिए हैं, बड़ी इलायची, दालचीनी, जावित्री और यहाँ तीन से चार काली मिर्चें भी ले ली हैं। वो सब डाल देंगे हम अपने पायों के अंदर और तेज़पात के पत्ते डाल देंगे, धोकर डालेंगे पत्तों को। अब यहाँ पे चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ले लेंगे बड़े साइज़ की, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। तो हल्दी पाउडर हमने ऐड कर दिया है, रह गया हमारा नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखेंगे। नमक आप इस तरह डालें क्योंकि हम अभी भी यूज़ कर रहे हैं, नमक हमें आगे भी यूज़ करना है। तो अब या तो आप पूरा भी डाल दीजिए या फिर बाद में आप नमक नहीं डालना। अगर आप अभी पूरा डाल देंगे, दो गिलास डाल देंगे इसके नॉर्मल नॉर्मल गिलास के हिसाब से पानी। अगर आप बड़े गिलास हैं तो आप यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी ले लीजिए। अगर आपके ज़्यादा हेवी गिलास नहीं है, नॉर्मल गिलास है, तो यहाँ पर आप दो गिलास यहाँ पानी ऐड कर सकते हैं। बस अब हमें यहाँ पर इसे चलाएंगे नहीं क्योंकि ये चलेगा भी नहीं। बस यहाँ पर हम कुकर की जो लीड लगा देते हैं, ढक्कन लगा देते हैं, इसे हंड्रेड परसेंट तक कुक कर लेते हैं। अगर आपको ज़्यादा गले हुए चाहिए तो आप ज़्यादा सीटी लगा सकते हैं। यहाँ पर मुझे पंद्रह से बीस मिनट लगे थे और यहाँ मैंने अपने कुकर को खोल लिया है। अब यहाँ चेक कर लेते हैं तो यहाँ पर हमारे पाए अच्छे से गले या नहीं गले, आप ये भी चेक कर सकते हैं बोटी को तोड़कर। तो देखिए यहाँ पर मेरे हस्बैंड तो ज़्यादा गले में नहीं खाते, लेकिन मुझे गले में पसंद है, बहुत ज़्यादा गले में। मेरे हस्बैंड कह रहे थे गलना ज़्यादा मत गलाना, अपनी पसंद से मत बनाना। यहाँ कुछ हमने सामान रख लिया, कुछ इंग्रेडिएंट्स रख लिए हैं जो हम बहुत अलग तरीके से, बहुत ही अलग तरीके से बनाएंगे आज पाई की रेसिपी। पाई की रेसिपी ऑलमोस्ट मैं अपने चैनल पर अपलोड कर कर चुकी हूँ। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ मैंने दही ले ली है, गोला ले लिया है, तो आप चाहें तो यहाँ गोले का, नारियल का बरूदा भी ले सकते हैं। या मैंने कोकोनट ले लिया सूखा वाला, और एक बड़े साइज़ की ले ली है प्याज। अगर प्याज बड़े साइज़ की नहीं है तो आप मीडियम साइज़ की दो ले सकते हैं। यहाँ मैंने कुछ काजू रख लिए हैं, कुछ बादाम रख लिए हैं। तो सात आठ मेरे काजू हैं और सात से आठ हमारे बादाम हैं। और यहाँ मैंने ले लिया वन टीस्पून खसखस। तो आज हम बहुत अलग तरह से बना रहे हैं, इस तरह बनाकर देखिए आपको माशाल्लाह बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे, ये मेरी गारंटी है। अब यहाँ जाते हैं हमारे सूखे ड्राई मसाले।
तो ये बहुत ज़्यादा चटपटे हैं। अब आप चेक करा देते हैं यहाँ पर हमें क्या क्या सामान चाहिए होगा। सबसे पहले चाहिए यहाँ पर हमें गरम मसाला, जो कि हम स्टार्टिंग में ले रहे हैं। वन फोर टी स्पून मैंने गरम मसाले ले लिया है और वन टीस्पून ले लिया है मैंने भुना कुटा ज़ीरा, दो टेबल भर कर ले लिया है मैंने धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर ले लिया, हाफ टी स्पून से भी हाफ टी बहुत कम लिया क्योंकि हमने स्टार्टिंग में डाला है, और टू टीस्पून ले लिया हमने मिर्च का पाउडर और वन टीस्पून ले लिया हमने कसूरी मेथी। तो ये चीज़ आप ज़रूर डालें, बहुत अच्छा टेस्ट आने वाला। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से लेंगे, जैसे मैंने आपको बताया नमक हम स्टार्टिंग में यूज़ कर चुके हैं, इसलिए नमक यहाँ पर हम संभाल के डालेंगे। तो मैंने हाफ टी स्पून ले लिया है नमक, क्योंकि हम ये आगे यूज़ कर सक कर चुके हैं। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपनी प्याज को पहले पीस लेंगे। तो हमें तीन चीज़ों को मिक्सर के अंदर पीस लेनी। सबसे पहले प्याज को पीस के इसका पेस्ट बनाकर साइड में रख देंगे। तो यहाँ पर हमने प्याज को कर लिया है, तो हमने प्याज को इस तरह पीस लिया। अब इसे साइड में रख देंगे। इसी मिक्सर जाल के अंदर, मिक्सर जाल हमें धोना नहीं है, इसी मिक्सर जाल के अंदर हम पीसेंगे अपना नारियल यानी कोकोनट। तो यहाँ पर मैंने जाल को पूरा साफ़ कर लिया है, क्योंकि यहाँ पर हमारी जो प्याज थी सब निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारी प्याज सारी निकल चुकी है। अब प्याज का बोल उठाएंगे, साइड में रख देंगे। अब इसमें डाल दिया है हमने नारियल। तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया, आप यहाँ पे चाहें तो नारियल का बरूदा यानी कि कोकोनट इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ले लिया है, ज़्यादा नहीं है। अब इसको भी हम पीस लेंगे। देखिए यहाँ पर मैंने इस तरह पीस लिया, अभी पूरा फूल नहीं पीसा। इसके अंदर डाल देंगे खसखस, जो कि मैंने ले लिया है वन टी स्पून। अब यहाँ काजू और बादाम वो भी खसखस के साथ ही ऐड कर देंगे। अब यहाँ पूरा अपने नारियल के और बादाम काजू खसखस के साथ पूरा मैंने ग्राइंड कर लिया। इसको फाइन पीसना है, बिल्कुल फाइन। तो मैंने इसको बिल्कुल फाइन पीस लिया है पानी डालकर। अब चलते हैं अपने गैस की तरफ। यहाँ पे मैंने रख लिया है भगोना और इसके अंदर डाल दिया ऑयल। आप यहाँ मैंने रिफाइंड ऑयल डाला, इसके अंदर डालेंगे सबसे पहले प्याज का पेस्ट। जो हमने प्याज का पेस्ट बनाया वो इसके अंदर ऐड कर देंगे और अच्छा सा प्यारा सा जैसे कलर आ जाएगा, हल्की सी सुनहरी होने लगेगी, तभी हम इसके अंदर लहसुन का और अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। तो देखिए हल्का सा हमारी जो प्याज थी इसने अपना कलर चेंज कर दिया है। अब यहाँ पूरा हम डाल देंगे लहसुन अदरक। अब जो हमारा थोड़ा बहुत रह गया उसे लहसुन अदरक के साथ में भूनेंगे अपनी प्याज को। तो देखिए इस तरह हमारी भुनाई हो रही है लहसुन की भी और अदरक की, और तीनों चीज़ यानी कि प्याज भी अच्छे से भुन चुकी है माशाल्लाह। इस तरह का ही चाहिए था। अब जो मैंने काजू बादाम और खसखस और गोला पीसा है वो इसके अंदर ऐड कर देंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें इसकी भी भुनाई करनी है। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालकर सब निकाल लेंगे जाल के अंदर से, जाल को कर लेंगे क्लीन। देखिए जाल को मैंने क्लीन कर दिया, सब निकाल लिया है। अब गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पर, क्योंकि यहाँ पर हमें इसकी करनी है भुनाई, क्योंकि कोकोनट और हमारे काजू खसखस इसको हम भूनेंगे इसी ऑयल के अंदर। तो यहाँ पर हाई फ्लेम पर कम से कम मैंने इसे दो मिनट भून लिया है। तो दो मिनट तक हम इसे भून लेना है और जब ये भूनने लगेगा तब हम इसके अंदर डालेंगे अपने सूखे ड्राई मसाले। तो यहाँ पर हम सूखे ड्राई मसालों के साथ पानी नहीं डालेंगे, सीधा डालेंगे दही। तो यहाँ मैंने दही डाल दी है, एक कप मैंने दही ले ली है। तो दही ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि गर्मी में ज़्यादा खट्टी दही हो जाती है। तो यहाँ पर अगर दही का ध्यान रखें, दही मीठी होनी चाहिए।
अब अच्छे से हम क्या करेंगे, इसे हंड्रेड परसेंट तक अपने मसाले को भून लेंगे जब तक हमारा ऑयल इसके अंदर से सेपरेट होने ना लगे, यानी कि मसाला फटा-फटा ना होने लगे, तब तक हमें अपने मसाले को भून लेना है। तो यहाँ पर लीड लगाकर भून लेते हैं, गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर देते हैं। तो देखिए लो टू मीडियम फ्लेम पर हमने अपने मसाले को अच्छे से हंड्रेड परसेंट तक भून लिया है, ये भुन चुका है और माशाल्लाह हमारा ऑयल भी इसके अंदर से सेपरेट होने लगा है। बस अब हमें इसे ज़्यादा नहीं चाहिए, अब हम इसके अंदर डाल देंगे सीधे अपने पाए। तो पाए मैंने उसी बर्तन में रख रखे हैं जिसमें बॉईल करे थे, सीधा डायरेक्ट डाल दूँगी मैं। तो मैंने सारे पाए इसके अंदर ऐड कर दिए हैं। चाहे तो आप मसाला इसके अंदर ऐड कर सकती हैं, लेकिन हमारा जो कुकर था वो छोटा था, अभी हमें नाली वगैरह नहीं निकाली है, तो मैंने पूरा ही सारा इस इसके अंदर ऐड कर दिया है। अब यहाँ इस हिसाब से आप पानी डालेंगे, आपको कितना थिक रखना है, कितना ग्रेवी चाहिए या फिर आपको कितना शोरबा चाहिए, उस हिसाब से आप इसके अंदर पानी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी भरकर फिर से डाल दिया है। तो पानी आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपकी मर्ज़ी है। मैंने यहाँ पर एक गिलास यानी कि हाफ गिलास फिर से डाल दिया, मैंने डेढ़ गिलास इसके अंदर पानी डाल दिया। कुछ हमारे पायों के अंदर भी पानी था। अब यहाँ पर फिर से पका लेंगे इसे दो से तीन मिनट लो टू मीडियम फ्लेम पर। यहाँ पर मैंने लो टू मीडियम फ्लेम पर दो मिनट फिर से पका लिया है। दो मिनट बाद अब कर देंगे अपने गैस को बंद। अब यहाँ पर गैस बंद हो जाएगा। हम यहाँ पर गार्निश करेंगे हरी मिर्च, हरा धनिया से। अगर आपके पास अदरक है तो लंबी शेप में कट कर लीजिए, मेरे पास अभी फ़िलहाल है नहीं, तो <laughs> मैं यहाँ पर सिर्फ ओनली हरा धनिया और हरी मिर्चें मैं कट कर लिए। हरी वाली मैंने हरी मिर्चें यूज़ करी हैं, वो ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, मेरे चैनल पर इससे पहले भी पायों की रेसिपी अपलोड हुई हुई है। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां जाकर वो वीडियोस भी देख सकते हैं। वो भी माशाल्लाह बहुत टेस्टी बने थे, बहुत ही यम्मी बने थे, ये भी बहुत मज़े के बने हैं। तो एक बार इस तरह भी इन पायों को ज़रूर ट्राई कीजिए, माशाल्लाह बहुत आपको ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल पे बने रहें, जुड़े रहें। वीडियो को फुल वॉच करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया एंड थैंक यू। तो निशा को फॉलो करें, निशा को सपोर्ट करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़ और दुआओं में याद रखना।